नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. 10 साल में गोदी मीडिया और सरकार ने देश को किस मुहाने पर लाकर खड़ा कर दिया है, ये किसी से छुपा नहीं है। रेप के दोषियों को माला पहनाने से लेकर जनता दरबार तक लगाए जा रहे हैं, लेकिन हाल ये हो चुका है कि किसी के मुंह से एक शब्द तक नहीं निकल रहा। गुरमीत राम रहीम को तो आप जानते ही होंगे, ये रेप के आरोपों में सजा काट रहा है, रेप का दोषी है, लेकिन ये समझ में नहीं आता कि ये सजा काट रहा है या फिर कि मजे काट रहा है। कैसे गुरमीत राम रहीम जो कि रेप का दोषी है छुट्टियां मना रहा है। पहले आप वीडियो देखिए, फिर इसके बाद गोदी मीडिया की बेशर्मी बताते हैं। तो आप लग्जरी गाड़ियों का ये जो काफिला जाते हुए देख रहे हैं, पुलिस की गाड़ियों को के साथ निकलते हुए देख रहे हैं, इन गाड़ियों में कोई और नहीं बल्कि रेप का दोषी गुरमीत राम रहीम बैठा हुआ है। जी हाँ, ये एक बार फिर से पैरोल पर बाहर आ गया है, 40 दिनों के पैरोल पर बाहर आया है, लेकिन सवाल करने वाला कोई नहीं है कि आखिर ये रेप का दोषी क्यों बार-बार छुट्टियां मनाने के लिए बाहर आ जाता है। बता दें कि ये वीडियो ममता त्रिपाठी पत्रकार हैं, शेयर करती हैं और लिखती हैं कि 2022 में राम रहीम इक्यानवे दिन जेल से बाहर रहा, 14 महीने में उससे चौथी बार पैरोल मिली है। हरियाणा के सिरसा डेरे में संत सतनाम सिंह के जन्मदिन में 25 जनवरी को राम रहीम शामिल होगा। आज पैरोल पर रिहा हुआ राम रहीम पूरे प्रोटोकॉल के साथ यूपी के बागपत के बरनावा आश्रम पहुंचा। तो आप देख सकते हैं कि कैसे प्रोटोकॉल के साथ एक रेप के दोषी को लग्जरी गाड़ियों में बैठाल कर पहुंचाया जा रहा है, उसके आश्रम में पहुंचाया जा रहा है। बाकायदा बर्थडे में, जन्मदिन में शामिल होने के लिए पैरोल पर ये बाहर आया है और एक बार फिर से 40 दिनों के लिए इसे पैरोल दी गई है। पहले जब ऐसी घटनाएं होती थी तो मीडिया सवाल किया करता था कि आखिर कैसे ये रेप का दोषी बार-बार बाहर आ जाता है, रेप के दोषी पर सख्त कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है, आखिर इतनी छूट क्यों दी गई है।
सवाल किया जाता था, जनता धरना करती थी। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि देश कितना बदल गया है। एक रेप के दोषी को लग्जरी गाड़ियों में बैठाल कर बेबाकायदा निकाला जाता है, घुमाया जाता है, जन्मदिन में शामिल करवाया जाता है, लेकिन कोई सवाल करने वाला नहीं है। बिल्किस बानो के रेप के दोष दोषियों को खुले आम माला पहनाया जाता है, लेकिन कोई सवाल करने वाला नहीं है। लेकिन जब आपको याद होगा, निर्भया कांड हुआ था तो कैसे देश पूरा उबल पड़ा था, कितना गुस्सा था लोगों में। तस्वीरें आपको याद होगी, एक तस्वीर भी आपको दिखाती हूँ। आप तस्वीर में देखिए कि कैसे जबरदस्त विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। जब निर्भया कांड हुआ था 2013 में तो आप देख सकते हैं कि कैसे जनता जागरूक है, लगातार सवाल किया जा रहा है और जनता ने रायसीना हिल पर चढ़ाई कर दी है। रायसीना हिल जहां पर राष्ट्रपति का आवास है, कार्यालय है, आप देख सकते हैं कि वाटर कैनन चलाए जा रहे हैं, लेकिन ये जनता रुकने का नाम नहीं ले रही है। जनता सवाल कर रही है कि आखिर दोषी कहाँ है, दोषियों पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है, सरकार क्या कर रही थी, पुलिस क्या कर रही थी। लेकिन अब सवालों के बजाय कैसे खेल किया जाता है आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि 40 दिनों पर पैरोल के लिए गुरमीत राम रहीम को एक बार फिर से बाहर छुट्टियों पर भेज दिया गया है, लेकिन कोई सवाल करने वाला नहीं है। सिर्फ और सिर्फ खबरें चलाई जा रही हैं कि गुरमीत राम रहीम 40 दिनों के लिए बाहर आ चुका है। अजीत सिंह है इन्हीं दो तस्वीरों को शेयर करते हैं, एक रायसीना हिल की जहां पर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा था और दूसरी गुरमीत राम रहीम की जो कि 40 दिनों के पैरोल पर बाहर आ गया है। और लिखते हैं कि निर्भया मामले में जो आक्रोश रायसीना हिल तक पहुंच गया था वो आजकल पता नहीं कहाँ है। 10 साल में देश काफी बदल गया है, देश का क्या से क्या हाल कर दिया है गोदी मीडिया ने, सवाल तो इसी बात का बनता है। फिलहाल आपको बता दें कि जब से ये खबर निकलकर सामने आई है, विपक्ष भी हमलावर है। कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत भी इस पर लिखती हैं कि गुरमीत राम रहीम आरोपी नहीं, बलात्कार का दोषी है। उपचुनाव में भाजपा की मदद के लिए अक्टूबर 2022 में ये 40 दिनों के लिए पैरोल पर बाहर आया था और अब फिर से 40 दिन के पैरोल पर बाहर आया है और इस बार जन्मदिन में शामिल होने के लिए आया है। आगे लिखा है कि जेल गए हैं या छुट्टी मनाने, इतनी भाजपाई बेशर्मी कैसे संभव है? क्या सच में लोगों को फर्क नहीं पड़ता? इतना सड़ चुका है समाज। तो इस तरह के सवालों से आप देख सकते हैं, इससे भी समाज को कोई फर्क नहीं पड़ता, गोदी मीडिया को कोई फर्क नहीं पड़ता, सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि अगर फर्क पड़ता होता तो इस तरीके से बार-बार एक रेप के दोषी को पैरोल पर बाहर नहीं भेजा जाता। कितनी बेशर्मी है इन लोगों में। एक और आपको खबर दिखा देती हूँ। खबर देखिएगा टीवी नाइन भारतवर्ष की, इसमें लिखा हुआ है कि राम रहीम के दरबार में नतमस्तक बीजेपी, हाथ बांधे खड़े रहे विधायक, जमकर की तारीफ। तो आपको बता दूं, जब ये पैरोल पर अक्टूबर के महीने में बाहर आया था तो इसने बाकायदा जनता दरबार लगाया था और इस जनता दरबार में शामिल होने वाले कोई और नहीं, बीजेपी के नेता थे, बीजेपी के विधायक थे जो कि आशीर्वाद ले रहे थे।
अब आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि जो नारे लगाए जाते हैं बेटी सुरक्षा के नाम पर, वो कितने खोखले साबित हो रहे हैं। इसी पर पत्रकार विनोद कापरी भी लिखते हैं, खबर को शेयर करते हैं, एनडीटीवी की ओर लिखते हैं कि 55 दिन का बला, बाद बलात्कारी को फिर से 40 दिन की पैरोल। कितने अच्छे दिन आ गए हैं, गुंडे बलात्कारियों की जय जयकार हो रही है। तो किसके अच्छे दिन आ गए हैं और कैसे अच्छे दिन आ गए हैं आप देख सकते हैं। नया कुछ खड़ा किया नहीं और जो कुछ पुराना था उसको तहस नहस कर दिया गया है। लोगों की मानसिकता कितनी सड़ चुकी है, लोग सवाल करने से कितना डरने लगे हैं, आप देख सकते हैं। ऐसे ही नहीं कहा जाता कि एक डरा हुआ पत्रकार एक मरा हुआ लोकतंत्र पैदा करता है। ये सच्चाई है। अगर पत्रकार सवाल करने से डरता है तो आप देख सकते हैं कि जनता को भी कोई खासा फर्क नहीं पड़ता है। वैसे भी आजकल सवाल करने वालों के साथ क्या होता है, कैसे यूएपीए लग जाता है, कैसे एनएसए लग जाता है, कैसे जेल के पीछे चले जाते हैं और डराए धमकाए जाते हैं, किसी से छिपा हुआ नहीं है। लगातार आप खबरें देखते हैं और इसी का ये असर हुआ है कि अब चाहे जो भी होता है लोगों को कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। पहले धरना करते थे, चीखते थे, चिल्लाते थे, अब लगता है कि बात घूम पर कहीं उन पर ना आ जाए, इसलिए सवाल करना ही बंद कर दिया। कांग्रेस राज में ऐसा नहीं था, सवाल किया जाता था, मीडिया भी हावी रहता था, और अब मीडिया का क्या हाल हो चुका है और पब्लिक का क्या हाल हो चुका है आप देख सकते हैं। इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है? जो राम रहीम बार बार छुट्टियों पर बाहर आ जाता है, इस पर आपका क्या कहना है? आपको क्या लगता है कि आखिर क्यों कोई सवाल नहीं करता? जो भी आपकी राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।